तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashant Sharma और आज हम बात करेंगे HCL Technology Limited company के बारे में। जैसे कि आपको पता होगा, अगर आप मेरी लगातार वीडियोस देख रहे हैं तो पिछले कई दिनों से हम आपको बहुत ही अच्छी अच्छी कंपनियों के बारे में बता रहे हैं जो कि काफ़ी सस्ते दाम पे अवेलेबल है और HCL technology भी उन्हीं कंपनियों से एक है। कंपनी का बिजनेस बहुत बढ़िया है। बात करते हैं ग्लोबल IT company है, इंडिया के अलावा अमेरिका, यूरोप सब जगह कंपनी का बिजनेस है। काफ़ी अच्छा बिजनेस प्रोफाइल है और मार्केट शेयर भी बहुत बढ़िया है। बात करें इंडिया की तो इंडिया में तीसरी सबसे बड़ी IT company है। कंपनी का बिजनेस सब अच्छा है, फाइनेंशियल सब बढ़िया है, फिर भी कंपनी आज में काफ़ी सस्ते दाम पे इसके शेयर्स मिल रहे हैं। एक कंपनी अंडर वैल्यूड कंपनी है। तो जैसे हम हमेशा आपको बात कर रहे हैं कि कंपनी के फाइनेंशियल चेक करेंगे इस वीडियो के अंदर हम, उसके अलावा इसकी वैल्यूएशन चेक करेंगे कि किस तरह से कंपनी सस्ती मिल रही है। लेकिन बात करें तो बहुत ही अच्छा मौका है हमारे लिए अगर हम इस तरह की कंपनी इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि बात करें तो अभी IT कंपनियाँ के साथ में लोगों के सेंटीमेंट नहीं चल रहे हैं, लोग दूसरे जो एमर्जिंग सेक्टर्स हैं उस तरह की तरफ जा रहे हैं, उसकी कंपनी में ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं और इस जो टाइप की कंपनी है उसमें भी लोगों का ध्यान नहीं है। तो काफ़ी अच्छा मौका है कि अच्छी कंपनी को हम सस्ते दाम पे खरीद सकते हैं। तो कंपनी के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो ऑलरेडी सबको पता है, काफ़ी अच्छी कंपनी, उसके बारे में ज़्यादा हम बात नहीं करेंगे। हम सीधा कंपनी के आपको फाइनेंशियल दिखाते हैं कि कंपनी के फाइनेंशियल्स कितने बढ़िया हैं, कितना अच्छा प्रॉफिट कंपनी बनाती है, कितना अच्छा डिविडेंड पेमेंट करती है, और उसके चेक करते हैं कंपनी पिछले पाँच साल का डेटा। और यहाँ पे देखें सबसे पहला पैरामीटर कंपनी का रेवेन्यू, तो 2020 में कंपनी के रेवेन्यू थे सत्तर हज़ार करोड़ रुपये, जो कि अब दो हज़ार चौबीस में बढ़ के एक लाख दस हज़ार करोड़ हो गए हैं। और बात करें परसेंटेज टर्म में तो तेरह परसेंट के बहुत ही बढ़िया सी ए जी आर से कंपनी ने पिछले पाँच साल में ग्रोथ दिखाई है और लगातार हर साल कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है। तो कंपनी अच्छे से मार्केट कैप्चर कर चुकी है। बात करें तो काफ़ी पुरानी कंपनी है और काफ़ी स्टैब्लिश बिजनेस कंपनी का। उसके बाद करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो अपने सेक्टर के हिसाब से बहुत ही बढ़िया कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो मैनेज कर रही है, चौबीस परसेंट, बीच में सत्ताईस परसेंट तक भी गया है। एवरेज की बात करें तो पिछले पाँच साल से कंपनी चौबीस परसेंट का काफ़ी अच्छा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन मैनेज कर रही है। और फिर बात है कि हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन क्यों चेक करें। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हमें क्लियरली ये बताता है कि कंपनी अपनी इनपुट कॉस्ट को कैसे मैनेज कर रही है, उसको फ्लक्चुएशन तो नहीं आ रही उसके अंदर, और अगर बात करें तो अपना जो सर्विसेज या प्रोडक्ट वो बेचती है उसकी प्राइसिंग कैसी रखती है। कि ऐसा नहीं कंपनी का जो बिजनेस बढ़ रहा है वो डिस्काउंट देने की वजह से बढ़ा और कंपनी का मार्जिन कम हो रहा। लेकिन यहाँ देखें तो कंपनी का ऐसा कुछ नहीं है कि कंपनी डिस्काउंट देकर अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट बेचती है, कंपनी अच्छे से अपना प्रॉफिट मार्जिन भी मैनेज करके चल रही है। तो क्लियर दिखाई दे रहा है कि साउंड कंपनी है, उसके प्रोडक्ट्स में उसकी सर्विसेज में दम है। उसके बाद करें नेट प्रॉफिट की, तो 2020 में कंपनी का नेट प्रॉफिट था ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए, जो कि अब 2024 में बढ़ के पंद्रह हज़ार सात सौ दस करोड़ हो गया है। तो कंपनी के प्रॉफिट में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ आई है। यहाँ भी देखिए परसेंटेज में तो नौ परसेंट के काफ़ी अच्छे सी ए जी आर से कंपनी ने अपने प्रॉफिट में ग्रोथ दिखाई, ग्रोथ दिखाई है। जैसे हमने बात की थी कंपनी रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों इंक्रीज कर रही है, तो क्लियर बात है कंपनी दोनों चीज़ों को मैनेज करके चल रही है, अपनी कॉस्ट को भी और अपनी सर्विसेज के जो प्राइसिंग है उसको भी।
उसके बाद करें फ्री कैश फ्लो की, तो पिछले पाँच साल से लगातार बहुत ही बढ़िया company free cash flow manage कर रही है। अच्छा फ्री कैश फ्लो होने का मतलब क्या है कि कंपनी एक स्टैब्लिश कंपनी है, उसको बार बार अपना पैसा वापस बिजनेस में लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। क्योंकि फ्री कैश फ्लो की बात करें तो ये एक असली कमाई होती है बिजनेस की, जिसको एक इन्वेस्टर या ओनर अपने घर लेके जा सकता है। क्योंकि जो छोटी कंपनी होती है उनको क्या होता है, बार बार अपना कैपिटल एक्सपेंडिचर करना पड़ता है, तो जो पैसा वो प्रॉफिट में कमाते भी हैं वो वापस उनका बिजनेस में लगता रहता है। उनको ज़्यादा पैसा घर ले जाने के लिए एक्चुअल कमाई उनकी नहीं होती है, सिर्फ पेपर्स में उनका प्रॉफिट होता है। यहाँ बात करें तो सब चीज़ें सेटल हैं, कंपनी थोड़ा बहुत कैपिटल एक्सपेंडिचर करती है, उसके लिए उसके बाद अच्छे से पैसा अवेलेबल है, सारे रिजर्व्स कंपनी बना चुकी है, ये फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास में है, तो काफ़ी अच्छी कैश रिच कंपनी है। उस बात करें डिविडेंड पे आउट परसेंटेज की, तो 2020 और 2021 में 24-25% दिया है, क्योंकि उसमें कोरोना का टाइम था। लेकिन अब देखें तो पिछले तीन साल से 80% से भी ज़्यादा कंपनी का प्रॉफिट जो है वो as a dividend company payment कर देती है। तो बहुत ही अच्छी डिविडेंड पेमेंट करने वाली कंपनी है। तो कंपनी में दोनों बेनिफिट हमें मिल रहे हैं, कंपनी का बिजनेस बढ़ रहा है, उससे उसका शेयर प्राइस इंक्रीज होगा, और साथ साथ कंपनी डिविडेंड भी पेमेंट करती है, तो उन लोगों के लिए भी अच्छी कंपनी है जो चाहते हैं कंपनी में ग्रोथ भी आए और साथ साथ कुछ पैसा उनको एज ए डिविडेंड मिलता रहे और अपना उससे वो री इन्वेस्ट कर लें या जैसे उनको यूज़ करना है, तो दोनों हिसाब से कंपनी बढ़िया है। और अब हम बात करते हैं कंपनी के डेट बाय इक्विटी रेशियो की, कि कंपनी कितना लोन लेके अपना बिजनेस कर रही है और अपना खुद का कितना पैसा इन्वेस्ट किया है। तो कंपनी का डेट बाय इक्विटी रेशियो है 0.08, यानी कि लगभग 0% ही इसको मान लें। कोई खास डेट कंपनी के ऊपर नहीं है, कोई उसको पैसा वापस करने की टेंशन नहीं है, कोई उसको इंटरेस्ट का बर्डन नहीं है, सारा का सारा अपना पैसा है और काफ़ी अच्छे से कंपनी अपना कैपिटल स्ट्रक्चर होल्ड कर रही है। उसके बाद करें रिटर्न ऑन इक्विटी, क्योंकि सारा पैसा इक्विटी के थ्रू लिया है तो कंपनी कितना रिटर्न उसके ऊपर जनरेट कर रही है। तो कंपनी का आर ओ आर है 24% का लास्ट ईयर का, और पिछले पाँच साल की जो एवरेज है वो 22% की है। तो काफ़ी अच्छा कंपनी रिटर्न ऑन इक्विटी भी मैनेज कर रही है, क्योंकि 15% कम से कम होना चाहिए, अगर उससे ज़्यादा किसी भी कंपनी का आर ओ होता है तो उसको अच्छी कंपनी माना जाता है। तो 15% से कहीं ज़्यादा 24% पिछले साल का और 22% की पिछले पाँच साल की एवरेज है। तो कंपनी अच्छे से अपने इन्वेस्टर के पैसे को यूज़ कर रही है, ये क्लियर डेटा हमें बता रहा है। तो आप देख रहे हो सारे फाइनेंशियल आपके सामने हैं। जैसे हमने पहले बात की थी कि कंपनी स्ट्रांग है, उसके फाइनेंशियल बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया है, फिर भी ये कंपनी में सस्ते दाम मिल रही है, तो काफ़ी अच्छा टाइम है हमारे लिए। उसके बाद बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की कि किन किन लोगों ने इसमें पैसा इन्वेस्ट किया है। तो बात करें प्रमोटर्स के पास में कंपनी के 61% शेयर हैं, FIIs के पास में 20% हैं, DIIs के पास में 15% है और रिटेल या पब्लिक के पास में सिर्फ 4% के शेयर हैं। DIIs और FIIs ऑलरेडी काफ़ी अच्छी होल्डिंग लेके बैठे हैं इस कंपनी में, और रिटेल इन्वेस्टर की बात करें तो अभी ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर ने इन्वेस्टमेंट नहीं किया हुआ है। तो अगर हमें इसके शेयर्स मिलते हैं तो मेरे हिसाब से तो अच्छा टाइम है, हमें ले लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में कि जो हमने बात की थी कि कंपनी के जो शेयर है वो सस्ते प्राइस मिल रहे हैं, तो किस तरह से हमें लग रहा है कि कंपनी का जो प्राइस है वो उसकी अर्निंग के हिसाब से सस्ता मिल रहा है। बात करें तो इस तरह की कंपनीज को वैल्यू करने के लिए मैं यूज़ करता हूँ डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस, और उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो को वैल्यू करते हैं कि कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है, उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है।
और यहाँ पे हमने कंपनी के फ्री कैश फ्लो का डेटा चेक किया था तो 2022 में कंपनी के पास में था 15,255 करोड़, 2023 में 16,348 करोड़ और 2024 में 21,432 करोड़ पे कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो अवेलेबल था। अब क्योंकि इसमें डिफरेंस आ रहा है तो पिछले तीन साल के फ्री कैश फ्लो का हम एवरेज ले लेते हैं और पिछले तीन साल के फ्री कैश फ्लो की एवरेज आ रही है सत्रह हज़ार छः सौ करोड़ पे, यानी कि HCL technology limited company हर साल सत्रह हज़ार छः सौ करोड़ पे फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है। और इस फ्री कैश फ्लो से जो पूरी कंपनी की वैल्यू बनती है वो आती है आठ लाख अस्सी हज़ार करोड़ पे, यानी कि एक ऐसी कंपनी जो सत्रह ला सत्रह हज़ार छः सौ करोड़ पे हर साल हमें कमा के दे सकती है, उस पूरी कंपनी की वैल्यू होगी आठ लाख अस्सी हज़ार करोड़ पे। अभी तो पूरी कंपनी वैल्यू है, अब इसको नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करते हैं तो पर शेयर की फेयर वैल्यू निकल के आती है। तो पर शेयर की जो फेयर वैल्यू आ रही है कंपनी की वो आ रही है बत्तीस सौ रुपये की, यानी कि अगर हम बत्तीस सौ रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से HCL में इन्वेस्ट करेंगे तो कंपनी को फेयर प्राइस पर खरीदेंगे कि ठीक है कंपनी इतना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है तो उसके हिसाब से इतनी वैल्यू बनती है। लेकिन आपको बता दें आज की डेट में इससे कहीं ज़्यादा कम दाम पे इसके शेयर ट्रेड कर रहे हैं और आज की डेट में इसका जो कंपनी का share price आ रहा है वो आ रहा है चौदह सौ इकतीस रुपये का। बत्तीस सौ का आधा भी करें तो सोलह सौ, उससे भी कहीं कम प्राइस पे, मतलब पचास परसेंट से भी कम प्राइस पे इस कंपनी के शेयर मिल रहे हैं। उस हिसाब से बात करें तो हाईली अंडर वैल्यूड स्टॉक है। प्राइस बाय अर्निंग रेशियो भी कंपनी का चेक करें तो सिर्फ 25 की पी वाई पे इस कंपनी के शेयर मिल रहे हैं। एक ऐसी कंपनी जो इंडिया की तीसरी सबसे बड़ी IT company है, बाहर बड़े बड़े देशों में कंपनी का अच्छा खासा बिजनेस है, हाई प्रॉफिटेबिलिटी है, हाई डिविडेंड कंपनी पेमेंट करती है, वो कंपनी आज हमें सस्ते दाम मिल रही है। और जैसा हम बार बार कह रहे हैं कि अभी लोगों का इस कंपनी पर ध्यान नहीं है, ज़्यादातर लोग दूसरे सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा टाइम है उन लोगों के लिए जो इस तरह की कंपनी इंटरेस्ट रखते हैं और कम दाम पर उसको खरीदना चाहते हैं। लेकिन फिर बात है कि हमारी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आपको इस कंपनी इन्वेस्ट करना ही करना है, ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। आप अपनी रिसर्च कीजिए और फिर डिसाइड कीजिए आपको कंपनी के साथ क्या करना है। और अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो मेरे हिसाब से कोई घबराने की जरूरत नहीं है, प्राइस तो ऊपर नीचे होता ही रहता है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस बढ़िया चल रहा है, प्रॉफिट बढ़िया चल रहा है, तो बिल्कुल हमें इन्वेस्टेड रहना चाहिए, ये मेरे हिसाब से है। तो इस हिसाब से बात करें तो आपको HCL के बारे में जो भी लेटेस्ट नॉलेज डिटेल थी वो आपको दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी। आपने इस वीडियो को देखने के लिए और मुझे इतना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।